नमस्ते, Kratika Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम ऐसी मिठाई बनाएंगे जो कि खाने और देखने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आइए शुरू करते हैं बनाना। एक कप हमने चावल का आटा लिया है और हाफ कप हमने घी लिया है, देसी घी लिया है। अब हम गैस पर कढ़ाई रख देते हैं और गैस की फ्लेम को हमने लो ही रखा है। अब इसमें हमने घी डाल दिया है और घी को हम कर लेंगे अच्छे से गर्म। ये मिठाई घी में ही अच्छी लगती है। आप हो सके तो इस मिठाई को घी में ही बनाएं, वरना आप रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी हमारा गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर हम डालेंगे चावल का आटा और चावल के आटे को हम भून लेंगे धीमी आंच पर। चावल का आटा जितना अच्छा हमारा भुना हुआ होगा उतनी टेस्टी हमारी मिठाई बनेगी। आप ध्यान रखें इस बात का कि आटे को धीमी आंच पर ही भूनें, तेज़ आंच पर न भूनें, वरना आटा जल जाएगा और मिठाई का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। आटा हमारा भून चुका है। आटे का थोड़ा कलर भी चेंज हो गया है और अच्छी खुशबू आ रही है आटे में से। बस इसी तरह का हमें आटा चाहिए भुना हुआ मिठाई बनाने के लिए। अब हम चावल के आटे को प्लेट में निकाल लेते हैं। चावल के आटे को हम प्लेट में निकाल लेते हैं। अब हम कढ़ाई में डाल देंगे एक कप चीनी, जिस कप से हमने चावल का आटा लिया था, और हाफ कप से थोड़ा सा कम, एक दो चम्मच कम पानी डाल देंगे और इसकी बनाएंगे हम चाशनी। हमें कोई तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, हमें केवल इसकी एक चिपचिपी चाशनी बनानी है, जैसे हम गुलाब जामुन वगैरह की चाशनी बनाते हैं, बस इसी तरह की हमें चाशनी चाहिए। इसमें हम डालेंगे अच्छा फ्लेवर लाने के लिए इलायची पाउडर। हमने चार से पाँच इलायची जिसे हमने कूट लिया है उसे डाल देते हैं। आप चाहें तो इसमें केवड़ा जल या वनीला एसेंस भी डाल सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। मिठाई का टेस्ट वैसा ही आएगा, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब हम इसे मिला देते हैं। चाशनी में अच्छे से उबाल आ गया है, बस हमें इतना ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। अब इसके अंदर हम डालेंगे चावल के आटे को जो हमने भून कर रखा है प्लेट में।
चाशनी हमारी बन चुकी है। अब इसमें हम चावल का आटा डाल देते हैं। अब इसे भी हम मिला देते हैं। और चावल के आटे को हमें चाशनी में जब तक पकाना है, जब तक ये एक डो की फॉर्म में ना आ जाए, जैसे आटा होता है, इस तरीके से हमें पतला डो की फॉर्म में लाना है। इसे हम चलाते हुए पका लेते हैं। यह हमारा डो की फॉर्म में आ गया है। आप देख सकते हैं थोड़ा ढीला ढीला सा पतला है। बस इसी तरीके से हमें पकाना है। और अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे हम पाँच मिनट के लिए ठंडा होने देते हैं ताकि आटा हमारा अच्छे से फूल जाए। ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, सिर्फ पाँच मिनट ही इसे हम फूलने देंगे। जब ये हल्का गुनगुना हो जाएगा तो हम मिठाई बनाना स्टार्ट करेंगे। आटा हमारा अच्छे से फूल चुका है, पाँच मिनट हो गए हैं, थोड़ा सख्त हो गया है। इसे हम हाथों से थोड़ा ढीला कर देते हैं, इसे मसलते हुए इसकी गांठें फोड़ देते हैं। अगर आपको ज़्यादा सख्त लगता है, फोड़ने में थोड़ा टाइट लगता है, तो इसमें आप एक दो चम्मच दूध डालकर इसे अच्छे से सॉफ्ट कर लें। इसकी सभी गांठें ख़त्म कर दें। हाथों से मसलते हुए आटे को अच्छे से मल लें। आटा हमारा काफ़ी अच्छी तरीके से मल चुका है, हल्का गुनगुना है। ठंडा नहीं करना है, हल्के गुनगुने में ही हमें मिठाई बनानी है। ना ज़्यादा गर्म रखना है और ना ज़्यादा ठंडा। इतना रहना चाहिए कि आप आसानी से इसमें हाथ लगाकर मिठाई बना सकें। अब इसका अच्छा टेस्ट बढ़ाने के लिए और अच्छा टेस्ट आए मिठाई में, इसके लिए हम इसके अंदर डालेंगे दो चम्मच मिल्क पाउडर। अब इसमें हम दो चम्मच मिल्क पाउडर डाल देते हैं। हमने एवर रेडी का मिल्क पाउडर लिया है, आप चाहें तो दूसरी कंपनी का भी मिल्क पाउडर यूज़ कर सकते हैं। अब हमने मिल्क पाउडर भी मिला दिया है इसके अंदर। अब इसमें हम डालेंगे छः से सात हमने पिस्ता लिए हैं, जिसे हमने दो भागों में काट लिया है, काली में, और हमने लौंग ली है और हमने थोड़ा सा फूड कलर लिया है। जो हम मिठाई बनाएंगे उसमें थोड़ा हमें फूड कलर की ज़रूरत है, इसलिए हमने लाल फूड कलर लिया है। अब इसका हम लड्डू के बराबर एक गोल शेप में लड्डू बना लेते हैं और इसे हम, आप देख सकते हैं, इस तरीके से थोड़ा चपटा कर लेंगे गोलाई में और ऊपर से हमने उंगली से थोड़ा सा छेद कर दिया है, जिसमें हम एक लौंग दबा देंगे उल्टी करके। इस तरीके से हमें बनाना है। एक एप्पल की शेप में हमें इसे बनाना है। एप्पल की शेप दे देते हैं हम इसे।
इसी तरीके से हम सभी मिठाई बना के तैयार कर लेते हैं। हमने ये छोटे-छोटे से प्यारे से एप्पल बना के तैयार कर लिए हैं। कितने प्यारे लग रहे हैं ये देखने में, बिल्कुल एप्पल की तरह। बस उसी तरीके से हमें इसकी शेप देकर बनाना है। जो हमने फूड कलर लिया है रेड, उससे हम इसके अंदर शेड दे देंगे। शेड देने के लिए हमने लिया है यहाँ पर ब्रश। आप चाहें तो बच्चों के पेंट करने वाला ब्रश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या आप किचन में यूज़ होने वाला ब्रश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो हमने, जो हम ग्रीस करने के लिए ब्रश का इस्तेमाल करते हैं। अब इससे हम शेड दे देते हैं इसमें। ये देखिए हमारे प्यारे से sweet एप्पल तैयार हो गए हैं। मिठाई देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है और उतनी ही अच्छी ये खाने में लगती है। बस इस तरीके से हम इसमें कलर लगा देते हैं, फूड कलर। अब इसे और अच्छा हम बढ़िया इसका लुक देने के लिए इसमें हम लगा देते हैं पिस्ता, जो कि एक पत्ते का लुक देगा इसके अंदर। देखिए कितनी प्यारी हमारी मिठाई बनके तैयार हो गई है। आप ये मिठाई किसी को भी खिलाएंगे तो वो ज़रूर पूछेंगे आपने ये कहाँ से ख़रीदी। इसी तरीके से हम सभी एप्पल्स अपने तैयार कर लेते हैं। और इस मिठाई को बनाने के बाद इसे आप 10 मिनट के लिए फ्रीज में रख दीजिए। ये बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाती है, कलर भी अच्छे से इसमें सेट हो जाता है, वो हाथ में फिर लगता नहीं है। अब इसमें भी हम पिस्ता लगा देते हैं। बहुत प्यारी हमारी मिठाई बनके ये तैयार हो गई है। देखने में कितनी प्यारी लग रही है, उतनी ही प्यारी ये खाने में लगती है, टेस्टी लगती है खाने में। इसी प्रकार हमने सभी एप्पल्स बना के तैयार कर लिए हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कैसे लगे आपके घर में ये मिठाई, कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.